जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर 24 मार्च 2021 का बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 22 मार्च 2021 को विश्व जल दिवस के मौके पर किस अभियान की शुरुआत की है? तो देखिए, इस अभियान की जो शुरुआत की है वह की है 22 मार्च 2021 को। तो कौन सा वह अभियान है यह आपके लिए बताना है। तो आपका सही आंसर है जल शक्ति अभियान। जल शक्ति अभियान विकल्प नंबर 1 राइट आंसर है। और प्रधानमंत्री मोदी कोरोना वायरस की वजह से इस अभियान को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इन्होंने लॉन्च किया है। तो विश्व जल दिवस के मौके पर जल शक्ति अभियान की शुरुआत की है और कब की है? 22 मार्च 2021 को। इस अभियान का उद्देश्य सभी हितधारकों को बारिश के पानी के भंडारण को सुनिश्चित करने के लिए जलवायु परिस्थितियों और उप समतल क्षेत्रों के लिए उपयुक्त बारिश का पानी संरक्षित करना, इसका जो है इस का प्रमुख उद्देश्य है इस अभियान का। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि भारतीय संस्कृति मंत्रालय ने वर्ष 2020 के लिए गांधी पुरस्कार, जो गांधी शांति पुरस्कार है, किन्हें प्रदान किया है? तो क्वेश्चन नंबर 2 का राइट आंसर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 2 का राइट आंसर आपका विकल्प नंबर बी राइट आंसर है, बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर बी। यहाँ पर देखिए, वर्ष 2020 के लिए गांधी शांति पुरस्कार बांग्लादेश के राष्ट्रीय पिता बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को प्रदान किया जाएगा। गांधी शांति पुरस्कार जो है वर्ष 1995 महात्मा गांधी की 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में भारत सरकार द्वारा स्थापित किया गया और एक वार्षिक पुरस्कार है। यह पुरस्कार राष्ट्रीयता, नस्ल, भाषा, जाति, पंथ से परे सभी व्यक्तियों के लिए यह पुरस्कार दिया जाता है। और जो है ये इस पुरस्कार को कब स्थापित किया था? तो 1995 में। कब? 1995 में। और महात्मा गांधी जी की 125वीं जयंती पर इस जो पुरस्कार है भारत सरकार द्वारा इसको स्थापित किया गया है। और यह एक कैसा पुरस्कार है? वार्षिक पुरस्कार है। अगला क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन नंबर 3 कि 67वें नेशनल अवार्ड समारोह में किस अभिनेत्री को नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? तो वह अभिनेत्री बताना है कौन है वह अभिनेत्री। तो 3 का राइट आंसर है आपका यहाँ पर कंगना रनौत, यानी कि विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। देखिए, केंद्र सरकार ने साल 2019 के लिए 67वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार की घोषणा कर दी है। Manikarnika the queen of Jhansi और पंगा मूवी के लिए कंगना रनौत को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार से नवाजा जाएगा। धनुष और मनोज वाजपेयी को संयुक्त रूप से सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार से यहाँ पर सम्मानित किया जाएगा, मनोज वाजपेयी और धनुष।
अगला क्वेश्चन क्या है तो देखिए, सौरभ चौधरी और मनु भास्कर ने ISSF shooting world cup में 10 metre air pistol mixed team event में कौन सा पदक अपने नाम किया है? तो इन्होंने वह जो पदक अपने नाम किया है वह पदक बताना है कौन सा वह पदक है। तो आपका 4 का राइट आंसर है विकल्प नंबर 2, विकल्प नंबर बी यानी कि स्वर्ण पदक आपका राइट आंसर है। भारत के सौरभ तिवारी, मनु भाकर जो है यहाँ पर मनु भाकर ने ISSF shooting world cup में 10 metre air pistol mixed team event में गोल्ड मेडल जो है अपने नाम इन्होंने किया है। भारतीय जोड़ी ने फाइनल में ईरान के गोल 9 से सेबहातोलाही और जावेद फोरोगी को 16-12 से हराया है। और दूसरी सीरीज के बाद जो है भारतीय जोड़ी 0-4 से पीछे चल रही थी, लेकिन उनने इसके बाद शानदार वापसी की और मौजूदा शूटिंग वर्ल्ड कप में भारत का 5वां गोल्ड मेडल है। तो 5वां गोल्ड मेडल है, ये आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, शहीद दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ये क्वेश्चन आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। शहीद दिवस जो मनाया जाता है वह मनाया जाता है आपका कब मनाया जाता है? वह विकल्प नंबर सी यानी कि 23 मार्च आपका सही आंसर है। देखिए शहीद दिवस भारत में 23 मार्च को मनाया जाता है। अंग्रेज हुकूमत ने 23 मार्च 1931 की मध्यरात्रि को भारत के 3 सपूतों, कौन कौन थे वह भारत के 3 सपूत भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी पर लटका दिया था। इस बलिदान को याद रखने के लिए इस दिन जो है यानी कि 23 मार्च को पूरे देश में, पूरे भारत में शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। भगत सिंह केवल 23 साल के थे जब उन्हें फांसी दी गई थी, लेकिन उनके क्रांतिकारी विचार बहुत व्यापक थे। किसके? भगत सिंह जी के। अगला क्वेश्चन क्या है तो देखिए क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर जो 6 पूछा गया है वह पूछा गया कि 67वें नेशनल अवार्ड समारोह में निम्न में से किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म के अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो वह फिल्म बताना है कौन सी वह फिल्म है। क्वेश्चन नंबर 6 का राइट आंसर बताना, 4 विकल्प दिए गए हैं। 6 का राइट आंसर विकल्प नंबर बी छिछोरे, छिछोरे आपका राइट आंसर है। देखिए 67वें नेशनल फिल्म अवार्ड की घोषणा हो गई है 2019 के लिए। दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की फिल्म है छिछोरे। याद रखना छिछोरे जो फिल्म है एक इसकी है सुशांत सिंह राजपूत की, और इनको बेस्ट हिंदी फिल्म अवार्ड मिला है। नितेश तिवारी निर्देशित छिछोरे में सुशांत के साथ श्रद्धा कपूर, वरुण शर्मा और ताहिर राज भसीन ने मुख्य भूमिका इसमें निभाई थी। फिल्म 2019 में रिलीज हुई थी। यह फिल्म जीवन में कभी ना हार मानने का संदेश बेहद मनोरंजक ढंग से देती है। यह फिल्म छिछोरे याद रखिए सुशांत सिंह राजपूत जी की यह फिल्म थी। और अगला क्वेश्चन क्या है कि विश्व कविता दिवस यानी कि वर्ल्ड पोएट्री डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? क्वेश्चन नंबर 7 का राइट आंसर आपके लिए यहाँ पर बताना है।
क्वेश्चन नंबर 7 है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है, यानी कि 21 मार्च आपका यहाँ पर सही आंसर है, 21 मार्च राइट आंसर है, बिल्कुल सही। देखिए यहाँ पर क्या है, विश्व भर में कविता के पठन, लेखन, प्रकाशन और अध्यापन को बढ़ावा देने के लिए प्रत्येक वर्ष जो है 21 मार्च को विश्व कविता दिवस यानी कि वर्ल्ड पोएट्री डे मनाया जाता है। यह दिन सांस्कृतिक और भाषाई अभिव्यक्ति और पहचान के मानवता के सबसे कीमती रूपों में से एक है। और यूनेस्को ने पहली बार 1999 पेरिस में अपने 30वें आम सम्मेलन के दौरान 31 मार्च को विश्व कविता दिवस के रूप में मनाया था। विश्व कविता दिवस के रूप में जो है पहली बार कब मनाया था तो 1999 में, किसने? यूनेस्को ने। और जिसका उद्देश्य है काव्य अभिव्यक्ति के माध्यम से भाषाई विविधता का समर्थन करना और लुप्त प्राय भाषाओं को सुनने का अवसर बढ़ाना, इसका जो है प्रमुख उद्देश्य है। तो विश्व कविता दिवस कब मनाया जाता है? 21 मार्च को। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस प्रख्यात ओडिसी नृत्यांगना का जो है 86 वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया? 86 वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया है। क्या नाम है इनका? तो लक्ष्मी प्रिया महापात्र आपका विकल्प नंबर 1 यहाँ पर राइट आंसर है। प्रख्यात ओडिसी नृत्यांगना है लक्ष्मी प्रिया महापात्र और इनका 86 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। गौरतलब है कि लक्ष्मी प्रिया एक उच्च कोटि की नृत्यांगना एवं कलाकार थी। लक्ष्मी प्रिया का जन्म खुर्दा जिले में हुआ था। हालांकि बाल्य जीवन पुरी में गुजरा था। पुरी में मौजूद अन्नपूर्ण रंगमंच पर उन्होंने नृत्य अभिनय जो है किया था पुरी में। तो अगला क्वेश्चन क्या है? तो देखिए ये है आपका अगला क्वेश्चन क्या है, काकरापार परमाणु शक्ति केंद्र निम्नलिखित में से किस राज्य में है? ये आपका पिछले वीडियो का चैलेंज प्रश्न था जिसका आंसर बहुत सारे लोगों ने राइट आंसर दिया था कि गुजरात आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्या है राइट आंसर? गुजरात आपका सही आंसर था। देखिए काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र भारत का एक जो है परमाणु ऊर्जा संयंत्र है जो गुजरात के व्यारा नगर के समीप स्थित है। यहाँ पर 220 मेगावाट क्षमता के दो परमाणु रिएक्टर हैं जो दावित भारी जल रिएक्टर हैं। इसकी पहली इकाई जो है 3 सितंबर 1992 में क्रांतिक यानी कि क्रिटिकल हुई थी। कब हुई थी? 1992 पहली इकाई। और ये जो कहाँ पर है? गुजरात में, गुजरात के व्यारा नगर में, व्यारा नगर के समीप है काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र। अगला क्वेश्चन क्या है आज का चैलेंज प्रश्न है, गंगा नदी के किनारे स्थित सबसे बड़ा शहर। देखिए आपसे यहाँ पर सबसे बड़ा शहर पूछा है, सबसे बड़ा, तो सबसे बड़ा शहर कौन सा है ये आपके लिए बताना है। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, वाराणसी, पटना, कानपुर या इलाहाबाद। आंसर बनता है, आप कमेंट में जरूर बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। PDF के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ें जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है टेलीग्राम ग्रुप की।
तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, यहीं पर आपके लिए PDF और स्टडी मटेरियल उपलब्ध कराया जाता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।